हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आप सभी के पसंद यूट्यूब चैनल Rai Educational में। सभी मित्रों को सुप्रभात, गुड मॉर्निंग। आज के प्रमुख अखबारों से कई इंपॉर्टेंट न्यूज़ अपडेट को कवर करेंगे, जिनमें प्रमुखता से बात करेंगे उनहत्तर हज़ार भर्ती, एक वर्ष से ज़्यादा का इंतजार भर्तियों को है तैनाती के लिए। और आज की कॉज लिस्ट में सीजे कोर्ट में आपकी सुनवाई है, देखते हैं क्या हो सकता है, इसके बारे में थोड़ी चर्चा करेंगे। बीएड प्रवेश परीक्षा 2020 में आज से आवेदन शुरू है और आपकी तिथि डिसाइड हो चुकी है कि किस तिथि को आपकी परीक्षा होगी। संयुक्त प्रवेश परीक्षा बीएड की, उत्तर प्रदेश संयुक्त परीक्षा बीएड की, इसके बारे में डिटेल जानकारी देख लेंगे। UPTET अब डिजिटल सर्टिफिकेट मिलेगा और हो भी क्यों ना, इतनी ज़्यादा त्रुटियां ये लोग कर रहे हैं रिजल्ट में, प्रकरण में, तो फिर प्रिंट करेंगे, फिर गलती होगी, फिर प्रिंट करेंगे, तो इनकी वजह से पेपर का कितना ढेर सारा नुकसान होगा, इनकी त्रुटियां हैं, अभ्यर्थियों की कितनी मानसिक प्रताड़ना होगी, कितना परेशान होंगे, दौड़ धूप करेंगे वो, तो कहीं ना कहीं डिजिटल सर्टिफिकेट ही सही एक रहने वाला है। और ये मुझे लगता है कि पूरी तरीके से आपके सीटेट के ऊपर पूरा फोकस्ड करके ये चीज़ क्रियाकलाप किया गया है, कहीं ना कहीं अच्छी पहल है। सरकारी मानक के बहाने देता था आरक्षण, ये कोर्ट ने कहा है, आपका जो आरक्षण के ऊपर जो बातचीत चल रही है। इसके अलावा बात करते हैं केवीएस में डायरेक्ट जॉब सिर्फ इंटरव्यू से, तो इसके बारे में कई दिनों से मैं चाह रहा था कि आपको इसके बारे में बता दूँ, तो इसके बारे में जानकारी ले लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। वीडियो लास्ट तक देखिएगा और जितना ज़्यादा हो सके शेयर करना मत भूलिएगा। बाकी लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती मामले में सुनवाई आज है। प्रदेश के प्राथमिक स्कूलों में उनहत्तर हज़ार सहायक शिक्षकों भर्ती मामले में राज्य सरकार समेत अन्य भर्तियों की विशेष अपीलों पर हाईकोर्ट के लखनऊ पीठ में सुनवाई बारह फरवरी को होगी। न्यायमूर्ति पंकज कुमार जायसवाल और न्यायमूर्ति करुणा सिंह पवार की खंडपीठ के समक्ष इन अपीलों पर बीते सोमवार को भी सुनवाई जारी रही। इनमें एकल न्यायाधीश को इस फैसले को चुनौती दी गई है। आज सीजे कोर्ट में लगा हुआ है, तो देखते हैं कि एक वर्ष से ज़्यादा भर्ती प्रक्रिया को होते चला गया है। अब ये कब तक और कितना खींचेगा, ये निर्णय आज खुद ही समझ में आ जाएगा कि सीजे कोर्ट से इसको ट्रांसफ़र किया जाता है एडिशनल की लिस्ट में, कोर्ट नंबर एक में या कुछ और, क्योंकि एक साल के से रिजल्ट के आस में चार लाख भर्ती हैं। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती पंद्रह फरवरी दो हज़ार उन्नीस तक पूरी होनी थी, अभी तक शुरू ही नहीं। सबसे इम्पोर्टेंट बात सोचिए, पंद्रह फरवरी तक पूरी होनी थी और पंद्रह फरवरी आने वाली है और अभी तक इसका कुछ नामो निशान तक नहीं है। अनिल भूषण चतुर्वेदी जो आपके सचिव प्रचार प्राधिकारी उत्तर प्रदेश को, उन्होंने बोला कि शिक्षक भर्ती के कट ऑफ अंक का निर्णय होते ही उत्तर कुंजी और परिणाम जारी कर दिया जाएगा, क्योंकि रिजल्ट से जुड़ी अन्य सारी तैयारियां एक साल से पूरी हैं, यानी पूरी चीज़ें उसी समय की पूरी हैं। बस ये प्रकरण ना हुआ होता तो शायद पंद्रह फरवरी दो हज़ार उन्नीस को ही आप शिक्षक बन गए होते नियुक्ति पत्र अपने हाथों में लेकर। तो उनहत्तर हज़ार अध्यापक भर्ती अड़सठ हज़ार पाँच सौ सहायक अध्यापक भर्ती में नियुक्तियों के बाद पहली दिसंबर 2018 को जो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के शासनादेश से लाखों अभ्यर्थियों को नए वर्ष का तोहफा मिला। दिसंबर में ही UPTET 2018 का परिणाम के बाद ऑनलाइन आवेदन लेकर 6 जनवरी 2019 की भर्ती की लिखित परीक्षा हुई। सब कुछ ताबड़तोड़ होने की वजह से 22 जनवरी को भर्ती का परिणाम और फिर 15 जनवरी 2019 तक नियुक्ति प्रक्रिया पूरी करने की समय सारणी घोषित थी। अब बेसिक शिक्षा परिषद के प्राथमिक स्कूलों के लिए उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापकों भर्ती की लिखित परीक्षा के दूसरे ही दिन शासन ने कट ऑफ अंक घोषित किया और परीक्षा में चार लाख दस हज़ार चार सौ चालीस अभ्यर्थी परीक्षा में शामिल हुए थे और इसमें सामान्य वर्ग के लिए पैंसठ प्रतिशत और आरक्षित वर्ग के लिए साठ प्रतिशत अंक पाना अनिवार्य किया गया। अब इस आदेश के साथ ही विवाद शुरू हो गया। अभ्यर्थियों व शिक्षा मित्रों ने इसे हाईकोर्ट में चुनौती दिया। तब से भर्ती के कट ऑफ अंक व अन्य याचिकाओं पर सुनवाई खत्म होने का नाम नहीं ले रही है और यह मामला इतना तूल पकड़ा है कि मुख्य न्यायाधीश प्रयागराज व हाईकोर्ट के लखनऊ खंडपीठ में भी याचिकाएं हुई हैं। तो कहीं ना कहीं ये आपको पता ही है, इलाहाबाद प्रयागराज में तो हुआ ही था और यहाँ पर लगातार आज इम्पोर्टेंट तरीके से ये पता चल जाएगा भर्ती प्रक्रिया और कितना डिले होने वाली है या इसको लेकर सीरियसनेस सीजे कोर्ट में भी ये सारी चीज़ें देखने को मिल सकती हैं। तो बने रहिए हमारे साथ, सारी लेटेस्ट अपडेट आपको कोर्ट की अपडेट मिलती रहेगी। अगली न्यूज़ है आपकी बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा से आवेदन आज से शुरू है। इंपॉर्टेंट तिथियां यहाँ पे देख लीजिए, इन तिथियों का रखें ध्यान। आवेदन आज से शुरू हो जाएगा बारह फरवरी से, अंतिम तिथि आपकी पाँच मार्च है। लेट फीस के साथ आप ग्यारह मार्च तक इसको इस बार ये प्रावधान रखा गया है कि लेट फीस से भी आप इसको कंप्लीट कर सकते हैं ग्यारह मार्च तक। प्रवेश परीक्षा आठ अप्रैल को होगी, याद रखिएगा। नतीजे ग्यारह मई तक आ जाएंगे। काउंसलिंग आपकी एक जून से, नया सत्र एक जुलाई से शुरू हो जाएगा और आखिरी मौका आपको एडमिशन का दस जुलाई तक रहेगा। आवेदन शुल्क की बात करें तो सामान्य और ओबीसी के लिए पंद्रह सौ रुपये। लेट फीस अगर आप यहाँ पर लेट फीस जब का आपको रजिस्ट्रेशन कराने में लेट हो जाएगा तो लेट फीस एक्स्ट्रा पाँच सौ रुपये लगेंगे। एस सी एस टी के लिए साढ़े सात सौ रुपये और लेट फीस इनके लिए ढाई सौ रुपये है। और बीएड की दो लाख सीटों के लिए होंगे आवेदन। पिछली बार तो ताबड़तोड़ हुआ था, दो लाख में लगभग छः लाख तक आवेदन गए थे। कई अभ्यर्थियों की अच्छी अच्छी रैंक होने के बावजूद भी इनको कॉलेज नहीं मिले थे। तो इस बार देखते हैं कि कौन इसमें सम्मिलित होते हैं और कौन इसके लिए तैयारी में लगे हुए हैं। बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया बुधवार से शुरू हो जाएगी। आवेदन करने की अंतिम तिथि पाँच मार्च है और इस बार लखनऊ विश्वविद्यालय में से ये सारी चीज़ें कराई जाएंगी। लखनऊ विश्वविद्यालय को इस बार जिम्मा दिया गया है, छठी बार यह जिम्मेदारी दी गई है। और इसके पहले आपका जो विश्वविद्यालय करा रहा था इसको, उसमें काफ़ी चीज़ें परेशानी हुई है अभ्यर्थियों को भी। और इस बार देखते हैं कि यहाँ पर कुछ अच्छी चीज़ें हों अभ्यर्थियों के साथ और उनको जल्द से जल्द अपनी नियुक्ति प्रक्रिया के माफ़ करिएगा, एडमिशन के तहत अच्छी कॉलेजों की नियुक्ति में मिल सके। तो ये सारी डिटेल रही इसके रिगार्डिंग। और और अगली है कि अहरकारी मानक के बहाने देता था, देता रहा आरक्षण। ये उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की भर्तियों में आरक्षण लागू करने का विवाद नया नहीं है। इसकी शुरुआत 2013 में पीसीएस 2011 परिणाम के साथ हुई थी, जब यूपीपीएससी ने त्रिस्तरीय आरक्षण लागू किया था। बवाल बढ़ने और हाईकोर्ट के निर्देश पर आयोग ने प्रस्ताव वापस ले लिया था। उस समय जरूर चयनित अभ्यर्थियों ने बदलाव भी किया गया था और इसके अलावा लेकिन बाद की परीक्षाओं में सरकारी मानक क्वालिफाइंग स्टैंडर्ड के जरिए अनारक्षित सीटों पर उनकी घुसपैठ बना रही। चूँकि यह नियम यूपीपीएससी की सभी भर्तियों पर लागू रहा है, इसलिए अहम परीक्षा पीसीएस का परिणाम आने के बाद अक्सर आरक्षित वर्ग को अतिरिक्त लाभ दिए जाने की बात मुखर होती थी। इतना ही नहीं, आयोग अहरकारी मानक पर अमल का नियम पीसीएस की प्रारंभिक परीक्षा में लागू करता रहा। बाद में संबंधित अभ्यर्थी को मुख्य परीक्षा और साक्षात्कार में भी उसका लाभ मिलता रहा। इसे रोकने के लिए अवनीश पांडे ने हाईकोर्ट में याचिका दाखिल की। उसके उनके अधिवक्ता आलोक मिश्र ने कोर्ट को बताया कि उत्तर प्रदेश आरक्षण नियमावली उन्नीस सौ चौरानवे का पालन उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग नहीं कर रहा है। इस नियमावली में अंतिम चयन में इसके पहले आरक्षण दिए जाने वाले प्रावधान है, जबकि आयोग प्रारंभिक परीक्षा में ही ऐसा नियम लागू कर रहा है। यह संविधान के अनुच्छेद चौदह समानता के अधिकार के साथ अनुच्छेद सोलह चार क का भी उल्लंघन है और साथ ही आयोग की किसी भी नियमावली में त्रिस्तरीय आरक्षण देने का नियम नहीं है। इसी पर कोर्ट ने यूपीपीएससी से जवाब तलब किया था। तभी आयोग को असाधारण बैठक बुलाकर निर्देश जारी करना पड़ा कि यदि किसी भर्ती या भर्ती के किसी चरण में अभ्यर्थी अहरकारी मानक का लाभ लेता है तो उसके अंक अनारक्षित वर्ग से अधिक होने पर भी उसका चयन आरक्ष अनारक्षित सीट पर नहीं होगा, उसके उसी जगह पर होगा। और यह पीसीएस परीक्षाओं में लाभ मिलते आए हैं लोगों को यहाँ पे। अब आयोग का भी अपना तर्क है इसको लेकर। और 2013 के त्रिस्तरीय आरक्षण जो है इस पर ज़्यादा बवाल चल रहा है कि क्या हो सकता है। काफ़ी पहले से ये चीज़ें कोई नई चीज़ नहीं है और कोर्ट के हस्तक्षेप पर त्रिस्तरीय आरक्षण का प्रस्ताव वापस लिया, लेकिन मिलता रहा लाभ। देखिए यहाँ पर है कि अनदेखी ये चल रही थी बहुत पहले से ही, कोर्ट ने हस्तक्षेप किया था तो आरक्षण का प्रस्ताव वापस ले लिया गया था, लेकिन लाभ मिलता रहा प्रक्रिया के अंतर्गत। तो कहीं ना कहीं ये प्रश्न चिन्ह उठाता था इन सारी क्रियाकलापों के ऊपर। इतनी ज़्यादा बेफिजूल वाली इनका नियम और कानून तो कुछ है नहीं इनके यहाँ पर। जो स्टैंडर्ड अगर आपको त्रिस्तरीय देना है तो उसको पास करके रेगुलरली पर दीजिए। क्या मतलब है कि प्रस्ताव वापस ले ले रहे हैं फिर भी दे रहे हैं। या तो प्रस्ताव वापस लिया गया तो ना दीजिए, प्रस्ताव नहीं वापस लिया गया तो इसको लागू रखिए। जो भर्तियों को हित में जो भी चीज़ें हो रही हैं उसको आपको लागू रखना चाहिए।
UPTET के बारे में बता दें, UPTET बुकलेट सीरीज़ और द्वितीय भाषा की चूक में फंसा है मैक्सिमम लोगों का रिजल्ट जो इनवैलिड बता रहा है। मैक्सिमम अभ्यर्थी इसको लेकर परेशान है। इस बार रिकॉर्ड तोड़ ये गलतियाँ हुई हैं। यूपीटी दो हज़ार उन्नीस का रिजल्ट आप लोगों ने देखा, परिणाम को लेकर घमासान मचा है। बड़ी संख्या में अभ्यर्थियों का परिणाम इनवैलिड दिखा रहा है। अभ्यर्थियों से मामूली गलती मानकर परिणाम घोषित करने की मांग को लेकर सोमवार को भी परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय पर प्रदर्शन किया। वहीं परीक्षा संस्थान के अफसरों का कहना है कि सभी सूचनाएं दर्ज न करने से रिजल्ट घोषित नहीं हुआ है, अब संशोधित परिणाम किया जाना संभव नहीं है। यूपीटीटी के रिजल्ट में मार्क्स की स्पेलिंग में गड़बड़ी सामने आ चुकी है। जैसे तैसे अभ्यर्थी अपना परिणाम देख रहे हैं, वह रिजल्ट इनवैलिड लिखा होने से परेशान हैं। असल में परीक्षा से पहले और उसके दौरान सभी परीक्षार्थियों को निर्देश दिया गया था कि वे प्रश्न पत्र व ओएमआर मिलने के बाद प्रश्न पत्र से जुड़ी सूचनाएं अनिवार्य रूप से लिखें, अन्यथा उन ओएमआर का मूल्यांकन नहीं हो सकेगा। उसके बाद भी परीक्षार्थियों ने बुकलेट की A B C D series और सेकंड लैंग्वेज यानी द्वितीय भाषा का कॉलम भरा ही नहीं या फिर गलत दर्ज करा दिया। अभ्यर्थियों का कहना है कि यदि सेकंड लैंग्वेज का कॉलम खाली है तो नियमानुसार तीस अंकों का मूल्यांकन नहीं होना चाहिए, रिजल्ट को इनवैलिड नहीं करना चाहिए। ये बात तो बिल्कुल सही है। इस पर क्रियाकलाप होने की आवश्यकता है कि क्या होगा क्या नहीं होगा। हालांकि इस बार से कुछ नया रिजल्ट का प्रकरण देखने को मिलेगा आपको कि आपको सारी चीज़ें डिजिटल मिलेंगी। जैसा सीटेट ने डिजी लॉकर ऐप के थ्रू ये सारी चीज़ें की, वैसे आपको यहाँ पर भी डिजिटल अपनी मार्कशीट आपको UPTET की देखने को मिल सकती है। बाकी लेटेस्ट अपडेट के लिए बने रहिए चैनल के साथ। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को थ्रू आउट शेयर करिए, लाइक करिए। Thank you so much.